हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert666 पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो रीडिंग करेंगे वो कैंडल वैक्स रीडिंग है, जैसे कि आप देख ही रहे हैं, ठीक है। और मैंने आज टॉपिक लिया है कि उनके डीप थॉट्स और फीलिंग्स आपके लिए क्या चल रहे हैं। देखिए, सिचुएशन कुछ भी हो सकती है, सिर्फ मैं ये जानने की कोशिश करूँगी कि आज उनके डीप थॉट्स और उनकी फीलिंग्स क्या हैं, ठीक है। एक चीज़ आज डिफरेंट करने वाली हूँ आज मैं उनके, मतलब जैसे मैं पहले ये बताना चाहूँगी कि आपके थॉट्स क्या हैं उनके बारे में और उनके थॉट्स डीपली और ट्रूली क्या हैं आपके, ठीक है। तो सबसे पहले एनर्जी देखेंगे, उसके बाद उनके डीप थॉट्स और फीलिंग्स बताऊंगी मैं, और वाकई में उनके डीप थॉट्स और फीलिंग्स हैं क्या एक्चुअल में, ये बहुत डीपली मैं आज एनालाइज करूंगी आपके लिए, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है हमारा ये है कि डीपली और ट्रूली वो आपके लिए क्या थॉट्स रखते हैं और क्या उनकी फीलिंग्स हैं, ठीक है। तो चलिए उनका नेक्स्ट एक्शन भी अब मैं देखने वाली हूँ, ठीक है। तो एक जनरल रीडिंग आप सभी के लिए है, ठीक है। जितना आपसे रेजोनेट करे उतना ही कीजिएगा, लीजिएगा, ठीक है। और चलिए रीडिंग में चलते हैं, लेकिन छोटी सी जानकारी जो आपको सुननी पड़ेगी, ठीक है। <laughs> आ, अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिलेगा, उससे मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। मैसेज पे आपको सारी जानकारी मिलेगी। मैं एक या दो क्वेश्चन के लिए रीडिंग नहीं लेती हूँ, मैं फुल रीडिंग का जो अमाउंट दिख रहा है आपको उसमें फुल रीडिंग मिलेगी आपको, ठीक है। और एक व्हाट्सअप वीडियो बनाकर मैं आपको भेजूँगी, ठीक है। अम, बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। इंडिया से बाहर भी हैं तो मनी ट्रांजेक्शन का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और वहाँ भी चार्जेस बहुत ही कम है मेरे, ठीक है। तो एक बार चेक ज़रूर कर लीजिए अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए। देखिए यहाँ पे ये पॉसिबिलिटीज़ होती हैं, लेकिन आ, मैं यहाँ पे इतना तो कह सकती हूँ कि ये जो रीडिंग्स होती हैं पर्सनली जो आप कराते हैं उसमें आपको बहुत हेल्प, हर तरीके से हेल्प मिलेगी, ठीक है। मैं ये नहीं कहती आपका फ्यूचर है, लेकिन ये पॉसिबिलिटीज़ आपको कहीं ना कहीं बहुत मदद करेगी अपनी रिलेशनशिप को पहचानने में, जानने में, डिसीजन लेने में, ठीक है। तो चलिए इससे इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग, कैंडल वैक्स रीडिंग। तो सबसे पहले मैं जो कहती हूँ हमेशा अपने इष्ट देव को याद कीजिए। सबसे बड़ा हमारे इष्ट देव है, उससे उसके सामने रोएंगे, उसके सामने अपनी प्रॉब्लम्स को जिक्र करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत कुछ क्लियरिटी के साथ आगे कुछ एक्शन मिलेगा उनका, ठीक है। यानी कि आपको किस राह पे ले जाएंगे वो गॉड की मर्जी आपकी तरफ रहेगी। यानी कि मैं कहना ही चाहती हूँ कि जब आप किसी इष्ट देव को रखते हैं, यानी कि आपका गुरु है कोई, आपके कोई इष्ट देव हैं जिनकी आप पूजा करते हैं, कोई भी नो मैटर आप जिस भी जाति धर्म से हैं, ठीक है, अगर आप उनको हमेशा याद रखते हैं और हमेशा उनकी पूजा करते हैं या फिर कुछ भी उनके लिए करते हैं, पूजा पूजा से सेंस कि आप जिस तरह से भी उनको याद करते हैं, अगर उनको याद रखेंगे तो वो हमेशा आपको, देखिए एंजल्स भी याद करने पे आते हैं, ये मैंने बिल्कुल फैक्ट है ये। जब भी हम मुसीबत में आते हैं तो ही हम भगवान को याद करते हैं या किसी इष्ट देव को याद करते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे कहती हूँ कि जब रोज़ याद करेंगे तो आपकी हर तरह से हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है ये बुलाने पे ही आते हैं, अपने आप नहीं आते। आपकी आपकी मतलब जैसे कहते हैं ना कि आपके दिल की बात वो आपके दिल के राज सब जानते हैं, लेकिन इनको बुलाने पे ही एंजल्स भी जब भी वर्क करते हैं, जब एंसेस्टर्स एंजल्स सब एक ही है मेरे लिए, ठीक है, इष्ट देव भी एक हैं, जब उनको याद करोगे आपकी मदद के लिए ज़रूर आएंगे, ठीक है। तो मैं ये चाहती हूँ कि आप हमेशा उनको याद रखें, ताकि आप चाहे याद करें ना करें, वो हमेशा आपकी हेल्प करने के लिए रेडी रहें, ठीक है। तो मैं ये मानती हूँ, आपका क्या विचार है ये बताइएगा, ठीक है। तो चलिए आज की रीडिंग में स्टार्ट करते हैं। आज हम आप अपने इष्ट देव को याद कर लीजिए। इसीलिए मैं कहती हूँ कि सबसे बड़ा इष्ट देव है। किसी और के सामने कहेंगे कोई नहीं सुनेगा, पीछे से आपकी बुराइयाँ करेंगे, आपकी बातों को डिस्क्लोज़ करेंगे, सबके सामने ले जाएंगे, लेकिन भगवान से आप कहेंगे तो वो बातें आप तक रहेगी और आपकी बातें सुनी जाएगी, दिल से सुनी जाएगी। ये मेरा पक्का इरादा है, मेरा विश्वास है मेरा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपने पार्टनर का ध्यान कीजिए, अपने इष्ट देव को याद कीजिए, जिस तरह भी करना चाहते हैं, ठीक है। कोई बाउंडेशन नहीं है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एनर्जी स्केच करूँगी मैं। ऑल राइट, ओके, तो आज की देखिए सबसे गहरी बात जो एनर्जीज़ मैं कैच कर रही हूँ वो देखिए मुझे लगता है कि आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है, यहाँ के स्टार साइन की बात करूँ तो मैं सबसे पहले एक्वेरियस मुझे यहाँ पे दिखाई दिया, इसके अलावा पाइसेस यहाँ पे है, इसके अलावा विर्गो कोई हो सकता है, लियो कोई हो सकता है और टॉरस और सेजिटेरियस। एक्वेरियस मुझे स्ट्रांगली लग रहा है और कोई जेमिनी भी हो सकता है। अब हिंदी में कहूँ, देखिए हिंदी में बताना ज़रूरी होता है क्योंकि बहुत से लोग कमेंट कमेंट सेक्शन में बताते हैं आप हिंदी नहीं बताते, राशियाँ नहीं बताते। एक्चुअली उनको इंग्लिश वाले जो ये वर्ड हैं वो आते नहीं हैं शायद, इसलिए, या समझ नहीं आते होंगे। देखिए सब कुछ इंग्लिश में जो ये राशियाँ होती हैं सबको समझ नहीं आती, इसलिए मैं दोबारा रिपीट करना चाहूँगी। लियो यानी सिंह राशि, सजिटेरियस यानी धनु राशि, ठीक है, और जेमिनी यानी मिथुन राशि, एक्वेरियस यानी कुंभ राशि, पाइसेस यानी मीन राशि और विर्गो, विर्गो यानी कन्या राशि, ठीक है। और सारे साइन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं तो मैंने बता दिया, इसलिए ये जनरल रीडिंग है सभी साइंस के लिए, आप जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा आप ही के लिए सोच रहे हैं। ये आपकी दोस्ती एक मतलब कैजुअल से कहीं और ज़्यादा बढ़ाना चाहते हैं। मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि आपकी जो दोस्ती जो है ये कहीं और मतलब नेक्स्ट लेवल तक ले जाना चाहते हैं। ये जैसे कहते हैं ना कि आपके बहुत सपोर्टर हैं, आपको बहुत अच्छी एडवाइस देते हैं, जिनके बारे में आप पूछ रहे हो उनकी बात कर रही हूँ, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं। इन ये मुझे लगता है कि बहुत से लोग आप वर्क प्लेस से हैं, ठीक है, और ये आपके बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं, मतलब हर चीज़ में आपकी हेल्प करते हैं। इवन आप बिजनेस पार्टनर हैं तो भी मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपकी बहुत तरीके से हेल्प करते हैं और आपकी ग्रोथ में इनका कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हिस्सा है, योगदान है, ठीक है। ये अपने लिए स्टैंड लेना चाहते हैं और डेफिनेटली आपके साथ ये कुछ कर गुजरना चाहते हैं, कुछ क्रिएटिव करना चाहते हैं। इनके डिज़ायर्स आपके लिए बहुत हैं, ऐसा मैं इनकी एनर्जी देख पा रही हूँ। मुझे देखिए ये ये भी है कि कई बार आपके बारे में बहुत सोचते हैं और ये हील होना चाहते हैं। एक्चुअली इनकी जो पास्ट की एनर्जी है मुझे ज़्यादा कुछ अच्छी नहीं लग रही, लेकिन जो भी है ये अपने पास्ट को भुला के आपके साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं। स्थिति कुछ भी हो सकती है, थर्ड पार्टी भी हो सकती है इनके साथ, लेकिन ये थर्ड पार्टी को कुछ करेंगे नहीं करेंगे उसका डिस्कस नहीं है, लेकिन आपसे मुझे एनर्जी ये लग रही है कि आपको ये लॉन्ग टर्म तक अपने जीवन में चाहते हैं, ठीक है। ये मुझे एनर्जी लग रही है। देखिए इनके अगर करंट फीलिंग्स में देखूँ तो देखिए सबसे पहले ये आपसे कोई ऐसा कनेक्शन मानते हैं जिसको ये भुला नहीं पाते कभी भी। ये हमेशा जहाँ कहीं भी रहते हैं, एक तो आप इनके सामने रहते हो जैसे कि मैंने बताया, या आप वर्क प्लेस से हैं, या फिर कहीं ना कहीं आप रोज़ मिलते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। तो ऐसे मतलब इनको देख के लगता है कि आपसे इनका कोई नाता है डेफिनेटली, जिससे मतलब ऐसा लगता है कि इन इस इंसान को तो मैं बहुत पहले से जानता हूँ, ठीक है। कई बार किसी की शक्ल अजनबी होते हैं, लेकिन फिर भी हमको ऐसा लगता है कि इनको कहीं देखा है। तो ऐसा मान लीजिए कि ये या तो सोल फैमिली से है आपकी, या फिर कहीं ना कहीं आपका कोई कनेक्शन पास्ट लाइफ में हो सकता है, ठीक है। सबके लिए डिफर करेगा, सबके लिए अलग चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पे इनकी एनर्जी ऐसी है कि आपके लिए इस तरह से सोचते हैं कि आप इनके कोई पास्ट लाइफ से आए हो, या फिर कुछ ना कुछ आपका इस कर्माज है जो कि आप एक दूसरे के साथ हो, ठीक है। ये आपसे मिलने की एनर्जी रखते हैं और ये चाहते हैं कि आप इनकी ज़िंदगी में रोज़ इनको मिलें, ठीक है। मुझे वर्क प्लेस आप दोनों का एक ही लग रहा है, लेकिन ये भी हो सकता है कि आप कहीं ना कहीं बिजनेस पार्टनर हैं, या फिर रोज़ आप मिलते हैं, या फिर रोज़ ये देखा करते हैं आपको, ठीक है, कहीं से जाली झरोखों में से चोरी छुपे, ठीक है। <laughs> मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको लेकर ये बहुत ज़्यादा होपफुल है कि आपसे इनकी चीज़ें आगे बढ़ेगी। देखिए बहुत से लोगों का रिलेशनशिप काफ़ी दिन हो गया है, जो सिचुएशन है उसमें ये यही सोचते हैं, अभी भी होप है इनको कि बहुत आगे तक जाएगी आपके रिलेशनशिप में, चीज़ें आपके वर्क करेगी, ठीक है। ये आपके साथ थोड़ा सा गाढ़ होके चल रहे हैं क्योंकि इनको आपको पहले अपना ट्रस्ट बताना है, भरोसा दिलाना है आपका कि ये जो आपके साथ कर रहे हैं, जो भी रिलेशनशिप है उसमें ये लॉयल हैं, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आपके लिए हैप्पी फैमिली जैसा वातावरण भी देखते हैं, ठीक है, कि आपके साथ इनकी फैमिली कभी ना कभी तो होगी, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं आपको जैसे कहते हैं ना पार्ट ऑफ अ फैमिली उस तरह से मानते हैं, ठीक है। आप इनकी हिस्सा है, पार्ट फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। और डेफिनेटली कई बार इनको ये भी फील होता है कि मतलब ऐसा फील होता है कि कोई ऐसा ऐसी बात ना हो जाए कि आप इनको रिजेक्ट कर दें, ठीक है। कोई ऐसी बात ना हो जाए, मतलब देखिए मैं आपके लिए कहूँगी कि आप बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं इनके लिए, ठीक है। इनकी निगाहों में आप बहुत अच्छे इंसान हो और ये अच्छाई बहुत आगे तक जाएगी, ठीक है। इनको सपोर्टिव हो आप, ठीक है। जो भी गाइडेंस देते हो एक बहुत इंटेलिजेंसी और जैसे कहते हैं ना कि एक बहुत ही समझदार व्यक्ति जो देता है उस तरह से इनको लगता है। तो ये कई बार ये भी सोचते हैं कि कोई बात ऐसी तो ना हो जाएगी जिससे आप इनको रिजेक्ट कर दें या फिर आप इनसे दूर चले जाएंगे, पार्टनरशिप ख़त्म कर देंगे, ऐसी बातें भी इनके मन में आती है, ठीक है।
अगर मैं कहूँ कि इनके जैसे डीप थॉट्स और आपके लिए feelings क्या हैं, तो मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि देखिए जैसे थॉट्स और feelings में मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं ये बहुत अपनी जीवन से निराश है। निराशा का मतलब ये है कि हर हर बात एक ही चीज़ से रिलेटेड नहीं होती। ये या तो अनसक्सेसफुल हैं, करियर करियर साइड से इनका प्रॉब्लम चल रहा है, ठीक है। यहाँ पे मतलब फाइनेंशियली ग्रोथ चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आपके जैसा ही कोई पार्टनर इनकी लाइफ में है, ठीक है। ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है कि ये अवेकनिंग से गुजर रहे हैं, कुछ ना कुछ इनको जैसे कोई कहते हैं ना वाइजली कोई डिसीजन लेना चाहते हैं। ये चाहते हैं कि आपके साथ इनकी अगर बिजनेस पार्टनर है या फिर कोई आ, आ, कोई भी वर्क प्लेस पे आप साथ काम करते हैं तो आपका साथ इनको डेफिनेटली एक ऐसे मुकाम तक पहुंचाएगा जहां इनको सक्सेसफुल इंसान माना जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये बहुत पैशनेट है और ये एक आपके लिए कोई एक्टिव होना चाहते हैं, आपके रिलेशनशिप में एक्टिवनेस मैं इनकी तरफ से देख पा रही हूँ। और ये बहुत जैसे बहुत से लोगों में ऐसा भी लग रहा है कि कोई छोटा मोटा विवाद है, छोटी मोटी जैसे कहते हैं ना लड़ाई झगड़ा है, तो ये रिकन्सिलेशन चाहते हैं, उस चीज़ को ख़त्म कर देना चाहते हैं जो आप दोनों में प्रॉब्लम बनी हुई है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा भी मुझे लगता है कि ये डेफिनेटली अपने आप पे वर्क करना चाहते हैं, अपने आप को चेंज करना चाहते हैं और आपके साथ ही सक्सेस देखते हैं तो उसमें भी इनका भरपूर हंड्रेड परसेंट देना चाहते हैं। यानी कि इनको लगता है कि आपके साथ जब ये एक्टिव हो जाएंगे तो कहीं ना कहीं आपका भाग्य भी इनके साथ रहेगा और आप दोनों मिलके कुछ अच्छा कुछ क्रिएटिव कर जाएंगे, ठीक है। ये बहुत होपफुल है इस बात से कि इनकी सक्सेस कहीं ना कहीं आपसे जुड़ी है। जैसे कहते हैं ना कि एक आदमी के पीछे औरत होती है सक्सेस के पीछे, और औरत के पीछे भी कोई ना कोई होता है, ठीक है। ये इंसान होता है, डेफिनेटली सपोर्टिव बहुत होते हैं जब हमारी सक्सेस होती है। ऐसा नहीं कि हम अकेले सक्सेसफुल रहते हैं, नहीं, बहुत से लोगों का यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट होता है तब हम सक्सेसफुल बनते हैं। माने ना माने मेहनत तो हमारी होती है, लेकिन उसमें सपोर्टिव इंसान हमारे लिए ज़रूरी होता है, खास करके हमारा पार्टनर। आपने भी सोचा होगा कि कभी भी जब हम जीवन में एक्टिव होते हैं, कुछ काम के लिए हमें बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होती है, तो सपोर्ट के लिए कोई ना कोई इमोशनली हमारे साथ रहना चाहिए। ये बातें बहुत मायने रखती है, आप माने ना माने ये सक्सेस के पीछे कोई ना कोई, जैसे कहते हैं ना कि किसी हाथ है, किसी का हाथ, तो बिल्कुल हाथ रहता है, मैं ये मानती हूँ, ठीक है। आप जो भी काम कर रहे हैं अकेले कभी जीत नहीं पाएंगे जब तक आपका कोई साथी या कोई मददगार या सपोर्टिव इंसान आपके साथ नहीं होगा, ठीक है। चाहे आपका फिर वर्क प्लेस में आपकी टीम ही क्यों ना हो, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे आपके पार्टनर की बात कर रही हूँ तो ये बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है आपके लिए और ये भरसक प्रयास करते हैं कि आप दोनों की जोड़ी काफ़ी अच्छी रहे करियर वाइज भी, ठीक है। मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपका कुछ ऐसा रिलेशनशिप है क्या, कुछ भी अपने रिलेशनशिप के बारे में बताना चाहते हैं, खुल के बताइएगा। मैं मैसेजेस ज़रूर पढ़ती हूँ, रिप्लाई शायद नहीं कर पाती, लेकिन ये मैसेजेस ज़रूर पढ़ती हूँ मैं, ठीक है। आगे चलते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपको कुछ क्लियरिटी देने वाले हैं, किसी बात की नई शुरुआत से पहले ही कुछ कहना चाहते हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है दिल खोल के आपसे बात करना, या फिर जैसे कहते हैं ना किसी का थ्रॉट चक्र ब्लॉक है, थ्रॉट चक्र यानी कि बोलने में कुछ एक्सप्रेसिव नहीं है, तो ये अब अपनी बातों को आपको बताना चाहते हैं और कुछ हद तक मुझे ऐसा लग रहा है कि ये कोई सच्चाई आपके सामने लाना वाले हैं, ठीक है।
यहाँ पे ऐसे भी लग रहा है कि आपका साथ इनको एक, जैसे कहते हैं ना कि एक नई दिशा देगा, ऐसा मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। इसके अलावा देखिए मैं यहाँ पे ये भी बताना चाहती हूँ कि ये ये इनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, ठीक है। चलिए पहले नेक्स्ट एक्शन से पहले एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं बताना चाहती हूँ आपको। नेक्स्ट एक्शन में मुझे ऐसा लग रहा है, सबसे पहले ये बताना चाहूँगी मैं आपको इनके डीप थॉट्स और आपके डीप थॉट्स इनके लिए क्या है, ठीक है। अगर ये बातें मैच करती तो बिल्कुल आपकी जो मतलब जैसे कहते हैं ना कि आप ही की रीडिंग है, ठीक है, आपको मतलब समझ आ जाएगा। तो आज मैंने एक और चीज़ जोड़ी है मेरी जो कैंडल वैक्स रीडिंग में, इसमें वो तहे दिल से आपके लिए क्या सोचते हैं और तहे दिल से इनकी डीप ट्रूथ फीलिंग्स और थॉट्स क्या चल रहे हैं वो मैं बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आपके पार्टनर की बात बताऊंगी, फिर आपके आपकी बात बताऊंगी। तो सबसे पहले मुझे देखिए किस तरह से सोचते हैं। इनको लगता है कि आप जिस तरह से इनके साथ बिहेव करते हो, गौर से सुनिएगा, जिस तरह से आप इनसे बात करते हो, जिस तरह से आप इनको टच करते हो या जो भी करते हो, ठीक है, हाथ मिलाना भी इसमें शामिल है, ठीक है, ये उसी उसी एनर्जी को आपको वापस देना चाहते हैं। ये इनकी मतलब थॉट्स और फीलिंग्स है। जिस तरह से आप इनको जैसा भी बिहेव करते हो ये वापस उसको लौटाना चाहते हैं, ठीक है। ये चाहते हैं, ये इनकी मतलब ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जिस तरह से शायद आप इन्हीं के लिए हो, ठीक है, कुछ ना कुछ मदद करने के लिए आए हो, ये ये भी मानते हैं, ठीक है। ये आप एक दूसरे की हेल्प करने के लिए सपोर्टिव इंसान के रूप में आप आए हो। जैसे कि मैं कहती हूँ हमेशा कुछ रिश्ते एक दूसरे को सिखा जाते हैं, मदद के लिए होते हैं, हमारी लाइफ में ग्रोथ के लिए भी कुछ रिश्ते होते हैं। तो ऐसा ही रिश्ता मुझे आपका लग रहा है जो कि प्यार में बदल रहा है। बहुत खूबसूरत एनर्जी मुझे ऐसा लग रहा है। देखिए इनके थॉट्स और फीलिंग्स और क्या है, ये जब भी आपसे मिलते हैं इनको बहुत खुशी फील होती है। और जैसे कहते हैं ना कि एक <clears throat> बहुत ही मतलब आपकी जो ऐसी ऐसी एनर्जी है जहाँ पे आपसे उस मोमेंट्स को या फिर बहुत ही जैसे इनको कहते हैं कि वो जो मोमेंट्स हैं हमेशा फील करते हैं और हमेशा बहुत ही खुशी देते हैं जो आपके साथ बिताए हैं, ठीक है। और इन्होंने ऐसा माहौल या ऐसी ऐसी बातें और किसी से कभी नहीं करी, ऐसा मैं यहाँ पे कहूँगी। तो ये इनके थॉट्स और फीलिंग्स है आपके लिए। और क्या है, आपके लिए वेट करना ही ज़िंदगी भर बहुत पोटेंशियल मानते हैं, यानी कि आपके लिए कितना भी वेट करा जाए ये इनको कम समझते हैं। यानी कि आपके रिलेशनशिप में वर्क करना, आपके लिए वेट करना इनके लिए पोटेंशियल है, यानी कि आगे बहुत कुछ है इसमें रिलेशनशिप में, ऐसा ये सोचते हैं। और कहा जाए तो डेफिनेटली आपके साथ एक हैप्पीएस्ट फैमिली देखते हैं। इमेजिन ये बहुत कुछ करते हैं, लेकिन हो सकता है कि ये आपको बताते नहीं, हो सकता है कि आपकी आगे तक की ज़िंदगी के बारे में सोचते हैं, ठीक है। मैटर सबके लिए डिफरेंट होगा, किसी की थर्ड पार्टी, फोर्थ पार्टी, लेकिन ये इमेजिन आपके लिए बहुत दूर तक करते हैं। आपके बाल बच्चे होंगे, पप्पू पिंकी, ठीक है, इस तरह की <laughs> बातें मुझे इनके थॉट्स और ख्यालों में आ रही है। ये हमेशा आपके लिए एफर्ट्स करेंगे, चाहे आप जो भी मुकाम हो, चाहे आप इन पर ट्रस्ट करें नहीं करें, ये आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे। और जब भी ज़िंदगी में कभी भी ज़रूरत पड़ी आपको, आपने इनको मदद के लिए पुकारा, जैसे कि मैं कहती हूँ अपने इष्ट देव को याद कीजिए, ठीक है, उसी तरह अगर आपने ज़िंदगी में कभी भी, चाहे दूर हो चाहे पास हो, आपने जब भी इनको पुकारा तो ये डेफिनेटली आएंगे। डेफिनेटली ये सपोर्टिव इंसान, ये आपके लिए हमेशा सपोर्ट और एक बहुत अच्छा दोस्त, बहुत गहरा दोस्त के रूप में आपके आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। ये इनके थॉट्स और फीलिंग्स हैं आपके लिए, ठीक है।
ये हमेशा से आपके जैसा ही साथी चाहते थे, लेकिन ज़िंदगी जो भी, देखिए भाग्य सबका साथ नहीं देता। आप जो भी रिलेशनशिप में इनके जिस तरह भी रहना चाहें, जितने दिन भी रहना चाहें, जितने सालों रहना चाहें, ये आपको अपने साथ रखेंगे। अदरवाइज़ इनकी तरफ से हमेशा आप एफर्ट्स लगाते हुए देखते रहेंगे, ठीक है। ये कभी भी आपको भूलेंगे नहीं और ये जो आपके साथ रिश्ता है उसको बनाए रखेंगे। ये इनके थॉट्स और फीलिंग्स है। ये कभी भी आपको छोड़ने की नहीं सोचेंगे, ये यही सोचेंगे डेफिनेटली जब भी आप इनसे मनमुटाव होते हैं, कोई झगड़ा होता है, ये उस झगड़े को सिर्फ एक क्षण भर मानेंगे, यानी कि कुछ ही टाइम की बात है, वापस रिकन्सलेशन होगा, इस तरह से देखेंगे, ठीक है। अब आपकी क्या थॉट्स हैं मैं बताती हूँ। एक बात और इनकी मैं समझ में आ रही है जो मैं बताऊँगी आपको, ठीक है, जो मुझे दिखाई दे रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि आप चाहे नाराज़ हों चाहे राज़ी हों, इनके थॉट्स और फीलिंग्स आपके लिए कभी चेंज नहीं होंगे। चाहे आप भला बुरा कहें चाहे कुछ भी हो, ये उसी एनर्जी में रहेंगे जिस एनर्जी में हमेशा से, यानी कि इनकी जो ख्वाब हैं और आपके लिए जो थॉट्स है फीलिंग्स है वो कभी चेंज नहीं होगी, ठीक है। अब मैं आपकी बात लेती हूँ, आपके थॉट्स और फीलिंग्स क्या हैं, ठीक है। आप मुझे बता सकते हैं क्या आप ऐसे ही सोचते हैं इस रिलेशनशिप के बारे में, क्या अपने पार्टनर के बारे में क्या ऐसा सोचते हैं आप, ठीक है, आपके पार्टनर के बारे में बता सकते हैं। अब मुझे मेरे व्यूअर के बारे में देखिए, सबसे पहली बात तो आप इनके साथ बहुत सेफ़ महसूस करते हो, ठीक है। आप जो भी हो मेल फीमेल, आप इनके साथ ऐसे सिक्योर, मतलब सिक्योर महसूस करते हो, आप इनके सपोर्टिव हो और आप इनसे हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करना चाहते हो। कहीं ना कहीं बहुत डीपली आपने इनसे बातें भी की है और आपको ये फील होता है कि कहीं ना कहीं ये ये बहुत ब्यूटीफुल रिश्ता है जिसको ये कभी नहीं तोड़ना चाहेंगे, ठीक है। आप इनकी ज़िंदगी में फॉर एवर रहें, ये यही चाहते हैं, ठीक है। मेरे व्यूअर की बात कह रही हूँ, आपकी जो सुन रहे हैं, ठीक है, आप ऐसा सोचते हो इनके लिए। आप बता सकते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में कि आपकी मैं जो बता रही हूँ कि कितनी मिलती है आपसे बातें, ठीक है। चलिए और बताती हूँ मैं आपको, वेट अ मिनट, पहले हम कैंडल को रख देंगे यहाँ पे, ठीक है, सी सेफली, ठीक है, ऑल राइट। तो आज मुझे ये लग रहा है कि देखिए आपकी क्या है, आ, आप इमेजिन करते हो इनके साथ कि अगर आप इनके साथ नहीं रहे तो आपकी ज़िंदगी क्या होगी, ठीक है। आप बहुत घबरा जाते हो इस बात से और कई बार आप थोड़ा सा रो भी देते हो कि ये इंसान जो अगर आपकी लाइफ में नहीं होता तो आपका क्या होता है, ठीक है। इमोशनली आप इनसे बहुत जुड़े हुए हो, ऐसा लगता है आपको, ठीक है। और इसीलिए जब आप इनके साथ होते हो तो बहुत सेफ सेफ रहता है। आपको ये लगता है कि मेरा प्यार जो है सिक्योर है और ये इंसान मुझे कहीं ना कहीं <clears throat> मतलब सेफ़ रखेगा, बचाएगा किसी भी मुसीबत से, सपोर्टिव रहेगा। और ये इनकी एनर्जी भी मुझे ऐसी लग रही है, ठीक है। आप जब साथ रहते हो इनको बहुत अच्छा फील होता है और जैसे कोई लाइफ में इनको जीने का जो मकसद है आपसे मिला है, ऐसा ये फील करते हैं मेरे व्यूअर, ठीक है। तो मेरे व्यूअर के बारे में जो मैं बता रही हूँ, आप मुझे बता सकते हैं कि बातें सच है या नहीं, ठीक है। आप वो इंसान हो जो कि लाइफ में कैसे जीना है, लाइफ को कैसे जीना है, लाइफ को ब्यूटीफुल कैसे बनाया जाए, वो सिखाया आपने, ठीक है। और मैं यहाँ पे ये भी कहूँगी कि आपसे जब बात होता है तो वो सबसे अच्छे मोमेंट्स होते हैं इनके जीवन के, ठीक है। इन्होंने बहुत कुछ झेला है जीवन में, लेकिन मेरे व्यूअर ने बहुत कुछ झेला है और अब ये चाहते हैं कि आपका रिलेशनशिप इनके साथ लॉन्ग टर्म तक रहे, ठीक है। इनको आपने जैसे कहते हैं ना कि बहुत सारे मिलियन रीज़न दिए हैं मुस्कुराने के, जब आपकी आँखों में देखते हैं तो इनको बहुत सारे रीज़न मिल जाते हैं कि ये ज़िंदगी को कैसे जिएँ और मुस्कुराने के आप हज़ारों मतलब कारण मिल जाते हैं इनको कि मैं आज मुस्कुरा क्यों रहा हूँ। जब भी आप अकेले में रहते हैं तो आपने सोचा होगा कि जब भी आपकी कोई इनकी बात याद आती है, कोई भी हँसी की बात या कोई भी बात, तो आपकी मुँह पे स्माइल आती है। तो ये रीज़न है कि आप जब इनको याद करते हो तो ये रीज़न जो हँसी का है इन्होंने दिया आपको, ऐसा मुझे फील होता है। और कहीं ना कहीं आपकी ग्रोथ इनके आने से हुई है। मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों का भाग्य जुड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं ईश्वर भी चाहता है कि आप एक दूसरे की मदद करेंगे तो आपका रिलेशनशिप बहुत आगे तक जाएगा, ठीक है। इसके अलावा मुझे ये भी फील होता है कि आपके साथ ही रहते हैं या आपके साथ काम करते हैं या फिर आपके साथ कहीं भी रोड पे चलते हैं तो मुझे लगता है कि लोग आपको देखते हैं कि कैसे, कितना सुंदर कपल है, ये आपकी सोच है, ठीक है। इस तरह से सोचते हैं आप और कहीं ना कहीं आप मतलब जैसे स्पेशल फील हो जाता है आपको कि यस मैं कुछ स्पेशल हूँ, जिसके साथ चल रहा हूँ मैं उसके कदम से कदम मिला के चलूँगा तो बहुत स्पेशल फील होता है इनको, ठीक है। और ये ये भी सोचते हैं कि आ, हमेशा ये जो कदम से कदम चलाने वाली जो फीलिंग है वो हमेशा मेरे साथ रहे, ठीक है। आप दोनों की मेन जो मेन एनर्जी क्या है तो मैं ये बताऊँ कि आप एक दूसरे को बहुत ही टाइटली पकड़ना चाहते हैं, बहुत ही टाइटली होल्ड करना चाहते हैं, हक करना चाहते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे आप दोनों के लिए लग रहा है, ठीक है। तो ये थे आपके गहरे सोच और फीलिंग्स, ठीक है। इसमें से जो भी कुछ मिलता है आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। मेरी रीडिंग को दोबारा सुनिएगा अगर आपको समझ नहीं आया। मैंने दोनों की बातें बहुत अच्छे से देखी है। आपकी मिरर एनर्जी है, मैं ऐसा मान के चलती हूँ जैसे हमारे टैरो कार्ड में आती है टू ऑफ कप्स की एनर्जी, उसी तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है आप लोगों के लिए। आप एक दूसरे को मिरर करते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए मुझे कई लोग बोलते हैं कि आपकी हर रीडिंग पॉजिटिव ही क्यों होती है, ठीक है। पॉजिटिव इसलिए होती है कि एक तो देखिए मैं जिन लोगों की रीडिंग करती हूँ वो काफ़ी मतलब जैसे किसी भी दौर से गुजर रहे हैं, एक बहुत ही नॉर्मल तरीके से अपनी रिलेशनशिप को लीजिए। देखिए छोटी सी बात है, अगर आप किसी रिलेशनशिप में देखते हैं कि हमारा फ्यूचर नहीं है तो उसको दोस्ती बहुत अच्छी बताइए, ठीक है। उसको दोस्त बन के बहुत उस रिलेशनशिप को अच्छा बनाइए, जितना अच्छा कर सकते हैं उस रिलेशनशिप को बनाइए, ताकि आपकी ग्रोथ और आपको जीने का एक मकसद मिल जाए, ठीक है। मैं यहाँ पे ये बताना चाहती हूँ, देखिए बहुत से लोग परेशान रहते हैं थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी, ठीक है। मैं यहाँ पे यही बताना चाहती हूँ आपका जो भी रिलेशनशिप है उसमें आप किसी को बाध्य मत कीजिए, ठीक है। कोई भी सिचुएशन है उसमें किसी को भी प्रेशर मत कीजिए कि मुझसे शादी करो, मुझसे कमिटमेंट करो, लेकिन अगर हो सकता है तो बिल्कुल कहिए आप, ठीक है। लेकिन आप सिचुएशन ऐसी है कि जब आप कुछ नहीं कर पा रहे हैं, बहुत से लोग मुझे पर्सनल रीडिंग में भी ये बताते हैं कि हम कुछ नहीं कर पा रहे, स्टक हैं, तो ऐसे में मैं ये कहूँगी कि रिश्ते को जितना अच्छा बना सकते हैं आप दोनों उतना अच्छा रखें, ठीक है। दोस्ती भी बहुत गहरी हो सकती है, ऐसा नहीं है कि आप दोस्ती में कुछ और नहीं कर सकते, दोस्ती बहुत अच्छी होती है, किसी को दोस्त बनाना कोई गलत बात नहीं है। मेरे हिसाब से ये दोस्ती है जो कि आपको सपोर्टिव इंसान दिलाएगी, आपको आगे बढ़ने की प्रेरणा देगी, और ये दोस्ती प्यार में बदलती है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन किसी को हर्ट मत कीजिए, किसी की पर्सनल लाइफ को ख़राब मत कीजिए, ठीक है? मैं यहाँ पे ये सोच रखती हूँ, ठीक है? आपकी क्या सोच है मुझे बताइए, ठीक है? लेकिन जब भी आप कभी third party, fourth party situation के बारे में गलत गलत बातें कहते हैं तो ये बददुआएँ होती है जो कि आप ही को लगेगी। तो मैं ऐसा कहूँगी कि अपनी सोच बिल्कुल क्लियर रखिए किसी के लिए, ठीक है? सच बोलिए आप उनसे क्या चाहते हैं, सच्चाई के साथ चलिए। अगर नहीं बात बनती है तो फिर आप एक दोस्ती का नाता रखिए ताकि आगे वाले को भी आपकी लॉयल्टी और आप पे विश्वास रहे और आपको भी उस पर विश्वास रहे, ठीक है? अगर आप ज़्यादा डिमांडिंग बनेंगे तो एक दिन आपको पछताना ही पड़ेगा। तो ऐसी सिचुएशन में देखिए सबके लिए डिफ़र करेगा, एक सेम सिचुएशन नहीं बता रही हूँ, सबकी डिफरेंट करेगी, डिफ़र करेगी सिचुएशंस। अपने आप को इतना बनाइए कि कोई आपके लिए वाकई में दोस्ती के नाते को उम्र भर याद रखे, ठीक है? किसी को हर्ट मत कीजिए, किसी का घर बर्बाद मत कीजिए। और आप इससे किसी से लिटरली प्यार करते हैं तो उसको प्यार में फ्री होके रहने दीजिए कि यस आपका प्यार सच्चा है, आप कोई डिमांड नहीं कर रहे, लेकिन अगर हो सकता है तो मैरिज वगैरह, कमिटमेंट वगैरह करिए, ठीक है? इसके लिए आप बिल्कुल फ्री हैं, आप जो भी कह सकते हैं मन की बात करिए, लेकिन किसी को बाध्य मत कीजिए, ठीक है? प्यार में सब कुछ जायज़ है, ऐसा भी मैं कहूँगी, लेकिन किसी को हर्ट करना, किसी का घर बर्बाद करना, ये चीज़ें गलत है, ठीक है? तो मेरी सोच इस तरह की है, आप दोस्ती का नाता रखते हैं बहुत अच्छे से निभाइए, उसको जितना अच्छा कर सकते हैं करिए। तो मैं इनके नेक्स्ट एक्शन बताने वाली हूँ अब, ठीक है? इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा? सबसे पहले मुझे लगता है कि ये आपसे बहुत होपफुल हैं। जैसे कि मैंने आपकी दोनों की एनर्जी देखी, आप एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं और आप बहुत पॉजिटिव सोचते हैं एक दूसरे के लिए। तो ऐसी पॉजिटिविटी मैं बता रही हूँ कि चाहे जो भी सिचुएशन है उसमें खुश रहिए, जितने दिन साथ रहते हैं उसको ग्रोथ के लिए अपनी सपोर्टिव इंसान की तरह देखिए, ठीक है? जो भी आपके साथ है मेल फीमेल, उसको क्या सपोर्ट कर सकते हैं आप। किसी की हेल्प करना भी एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी बात होती है। हर हर कोई किसी की हेल्प नहीं कर सकता, उसके बदले आप किसी से डिमांड मत करिए, बल्कि हेल्प के बदले आपको खुद भगवान देगा, ठीक है? उसका प्यार देगा, उसकी उसकी सपोर्ट देगा, ठीक है? ये चीज़ें बहुत मायने रखती है, ठीक है? किसी की हेल्प करना भी बहुत बड़ी बात होती है। तो यहाँ पे देखिए मुझे लगता है कि आपका रिकन्सलेशन आने वाले टाइम में ज़रूर होगा, ये आपसे बहुत होपफुल हैं और आपके साथ इनका जीवन जो है स्मूथ चलेगा, ठीक है? जिस तरह की भी सिचुएशन है उसमें अपने तरीके से देखिएगा कि मेरी सिचुएशन कैसे स्मूथ चल सकती है, ठीक है? यहाँ पे इनके माइंड में जो जगलिंग है उससे बाहर आएंगे, ये चीज़ें आपके साथ बैलेंस क्रिएट करेंगे और कहीं ना कहीं इनको लगने लगेगा कि आपके साथ इनकी गाड़ी नैया पार कर चुकी, ठीक है? यानी कि नाव जो है किनारे पे आ चुकी है और डेफिनेटली जो भंवर में फंसे हुए थे वो चीज़ें शांति से सॉर्ट आउट होगी, यानी कि आपका करियर वगैरह भी मुझे स्टेबल लगने लगा है। आने वाले टाइम में इनका यही एक्शन होगा कि आपके साथ इनकी ग्रोथ ही करेंगे और डेफिनेटली आप सक्सेसफुल रहेंगे, ठीक है? जो भी है ये मैजिशियन, यानी मैजिशियन की जो एनर्जी होती है हमारे कार्ड्स में, उस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है कि आप दोनों बहुत साम दाम दंड भेद बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं अपने करियर साइड से भी और अपने रिलेशनशिप भी आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं और एक नई शुरुआत आपकी होगी जो कि दोस्ती से स्टार्ट होगी, लेकिन ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप कहाँ तक इस दोस्ती को ले जाते हो, ठीक है? जैसा कि मैंने आपको अभी समझाया है कि कोई भी रिलेशनशिप में पाबंदियाँ या फिर किसी को बाध्य मत कीजिए कुछ करने के लिए, ठीक है? रिलेशनशिप जितना जब ही अच्छा होता है जब आप एक दूसरे को फ्रीडम देते हैं, ठीक है? खुल के बात कीजिए, खुल के कहिए, सच बोलिए तो सब कुछ अच्छा होगा, ठीक है? जो भी सिचुएशन है उसको अच्छे से अच्छा करने की कोशिश कीजिए। अगर दोस्ती भी है तो उसको अच्छे से अच्छा बनाइए, प्यार है तो उसको अच्छे से अच्छा बनाइए। ये क्रिएटिविटी आपकी बहुत आगे तक बढ़ेगी, ठीक है? तो यहाँ पे मुझे लग रहा है कि खुशियाँ आपके पास आने वाली है और एक ग्रोथ आप, जैसे कहते हैं ना कि अबंडेंस, एक जो पॉइंट होता है ना जब इंसान <clears throat> अपनी सक्सेस को इंजॉय करते हुए नज़र आता है, तो वो चीज़ें मैं आपके दोनों के कनेक्शन में देख पा रही हूँ, ठीक है? तो ये थी आज की रीडिंग। आपको कुछ भी समझ आया मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरा हमेशा वेट कीजिएगा, मेरी रीडिंग्स का, मेरा नहीं <laughs> मेरी रीडिंग्स का वेट कीजिएगा। मैं रोज़ आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनाऊंगी और subscribe करना ज़रूरी है तो वो ज़रूर कीजिएगा, ठीक है? आप किसी से शेयर करना चाहते हैं, कोई सजेशन देना चाहते हैं, अपने पार्टनर के बारे में कुछ बताना चाहते हैं, तो आप फ्री होके, फ्रीडम है मेरे चैनल पे आप सभी को, ठीक है? आप मेरी फैमिली है, कुछ भी डिस्कस कर सकते हैं मेरे चैनल के बारे में। कोई बुराई लगती है आपको, कोई भी बात सजेशन के लिए रूप में दे सकते हैं आप मुझे, ठीक है? Thank you so much. मेरा वेट कीजिएगा, मैं नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर आती हूँ गाइस। बाय।